Hello and welcome everyone, the online Guru में मैं SUNIL SHARMA आप सभी का स्वागत करता हूं। आज के इस सेशन में हम 16 से लेकर 31st ऑफ october 2022 तक के इंपॉर्टेंट Current Affairs को कवर करेंगे, जो कि इन सभी examinations में आपकी हेल्प करने वाला है। ऐसे ही रेगुलर सेशंस हम आपके लिए लेकर आते हैं, तो इन सभी को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। सो प्रीवियस सेशन में मैंने आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछे थे जिनके करेक्ट आंसर्स करने वाले टॉप थ्री पर्सन्स के नेम आपके सामने हैं। पहला क्वेश्चन मैंने पूछा था IUCN का फुल फॉर्म क्या है, जो कि International Union for Conservation of Nature correct है। सेकंड क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था कि कोणार्क का सन टेम्पल कहाँ पे है, तो उड़ीसा इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। थर्ड क्वेश्चन था नाटो का फुल फॉर्म, तो नाटो का full form North Atlantic Treaty Organization, ये भी यहाँ पे करेक्ट है, बट साथ में बच्चे ने इसका हेडक्वार्टर भी बताया है, वो भी करेक्ट है, लेकिन एस्टेब्लिशमेंट ईयर 1939 नहीं 1949 होगा, ठीक है। तो बाकी सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे करेक्ट है। आज की इस सेशन में भी ऐसे ही कुछ क्वेश्चंस मैं आपसे पूछने वाला हूँ, इन सभी को अगर आप करेक्टली आंसर करते हैं तो आपका कमेंट भी नेक्स्ट सेशन के अंदर इंक्लूड किया जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला टॉपिक आता है, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने फाउंडेशन स्टोन रखा है C two ninety five transport aircraft manufacturing facility का, कहाँ पे? गुजरात के वडोदरा में। इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि ये अपने तरीके का पहला प्रोजेक्ट है जहां पे Military के एयरक्राफ्ट बनाएगी इंडिया, वो भी प्राइवेट कंपनी की तरफ से। अब यहाँ पे जो प्राइवेट कंपनी पार्टिसिपेट करने वाली है वो कौन-कौन से हैं? तो देखो, यूरोपियन कंपनी है जिसका नाम है एयरबस, और टाटा की तरफ से आता है टाटा एडवांस सिस्टम यानी कि TASL। ये दोनों मिलके इंडिया में क्या करेंगे, C two ninety five transport aircraft बनाएंगे। यहाँ पे गवर्नमेंट ने टोटल 56 ऐसे एयरक्राफ्ट बनाने की परमिशन दी है। इस 56 एयरक्राफ्ट में से 16 एयरक्राफ्ट तो ऐसे होंगे जो हमें डायरेक्टली एयरबस से बने बनाए मिल जाएंगे, ठीक है। डायरेक्टली कहाँ से मिल जाएंगे? स्पेन से मिल जाएंगे। और स्पेन की तरफ से कौन बना रहा है? तो एयरबस इसे बनाने का काम कर रहा है। रिमेनिंग 40 जो होगी ये 40 इंडिया में बनेगा और इंडिया में एयरबस और TASL दोनों मिलकर इसे बनाएंगे, ठीक है। तो इंडिया में एयरबस और TASL मिलकर इन्हें बनाएंगे, तो हमारे डिफेंस रिलेटेड बहुत ही अच्छा काम होने वाला है। इसके बाद ये लोग क्या कर सकते हैं, इनको बना के दूसरे देशों को बेच भी सकते हैं। तो पहले तो हम अपनी रिक्वायरमेंट फुलफिल करेंगे और उसके बाद बाकी देशों को बेचकर हम इससे अर्निंग भी करने वाले हैं। इंपॉर्टेंट होगा C two ninety five transport aircraft कहाँ पे? गुजरात के वडोदरा में।
अगली न्यूज आती है, गवर्नमेंट ने अप्रूव्ड कर दिया तेरई एलिफेंट रिजर्व को, जो कि कहाँ पे खोला जाएगा? उत्तर प्रदेश के अंदर खोला जाएगा। अब यहाँ पे उत्तर प्रदेश के तेरई के अंदर जो काम किया जा रहा है, एलिफेंट रिजर्व बनाया जा रहा है, ये उत्तर प्रदेश के दुधवा और पीलीभीत जो जगह है उनके मिड में आता है, ठीक है। ये दुधवा और पीलीभीत के बीच में आता है। इंडिया का थर्टी थर्ड एलिफेंट रिजर्व होने वाला है ये। और यहाँ पे दुधवा और पीलीभीत दोनों आप जानते हैं कैसे जाना जाता है, दोनों जाने जाते हैं टाइगर रिजर्व के रूप में, ठीक है। तो दुधवा और पीलीभीत ये दोनों क्या है, टाइगर रिजर्व है, जिनको यहाँ पे हम कनेक्ट कर रहे हैं किसके लिए, एलिफेंट के लिए। तो अब यहाँ पे एलिफेंट भी रखे जाएंगे। साथ ही साथ आपको एक और चीज याद रखनी है कि इसके पहले भी एलिफेंट को लेकर रिजर्व बनाए गए थे। ये कहाँ कहाँ पे बनाए गए थे? अभी पिछले तीन महीने में ही मैंने आपको पढ़ाया है। एक तो लेमरू है, और लेमरू कहाँ पे है? तो छत्तीसगढ़ के अंदर है, ठीक है, छत्तीसगढ़ के अंदर है। और दूसरा कहाँ है? तो अगस्त्य मलाई के अंदर है। और अगस्त्य मलाई कहाँ पे है? तो हमने पढ़ा था तमिलनाडु के अंदर है, ठीक है। अब मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूं कि इंडिया में, ठीक है, इंडिया में मैक्सिमम एलिफेंट कहाँ पे है, किस स्टेट में है? आपको स्टेट का नाम नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है। अगर आपका आंसर करेक्ट है तो अगले सेशन में आपके आंसर को इंक्लूड किया जाएगा। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में थर्टींथ एमिशन गैप रिपोर्ट 2022 पब्लिश किया गया। इस रिपोर्ट का टैगलाइन रखा गया था द क्लोजिंग विंडो। किसने रिलीज किया? यूनेप ने इस रिपोर्ट को रिलीज किया। एमिशन गैप रिपोर्ट जो है ये बताता है कि भाई आपने जो 2015 में एक पेरिस में एग्रीमेंट किया था, ठीक है, आपने 2015 में पेरिस में एग्रीमेंट किया था कि हमें क्या करना है, ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन कम करना है, उसको कम करना है, लेकिन आप उसे कम नहीं कर पा रहे हो और कितना नहीं कर पा रहे हो ये आपको यहाँ पे बता रहा है, ठीक है। तो ये आपको बता रहा है कि भाई आपने ये डिसाइड किया था कि टू परसेंट एंड बिलो होना चाहिए, कहां तक, 2100 तक। तो इसे पूरा करने में ना बहुत ज्यादा टाइम लगेगा, बहुत ज्यादा एनर्जी लगेगी। हम लोग अभी पर्यावरण के हिसाब से अप्रोप्रिएट काम नहीं कर पा रहे हैं। नेक्स्ट आपके सामने न्यूज आता है 2022 का United Nation climate change conference और कोप 27 जो है वो नवंबर में ऑर्गेनाइज किया जाएगा, ठीक है। तो हम लोग इसे प्रीवियसली ही पढ़ रहे हैं, हम लोग इसे पहले पढ़ रहे हैं। यहाँ पे इसे ऑर्गेनाइज कौन करेगा? तो गवर्नमेंट ऑफ इजिप्ट इसे ऑर्गेनाइज करने वाला है। अब गवर्नमेंट ऑफ इजिप्ट जो है वो इसे ऑर्गेनाइज करेगा, तो किस जगह पे ऑर्गेनाइज करेगा? तो शर्म अल शेख के अंदर इसे ऑर्गेनाइज किया जाएगा। इंपॉर्टेंट है। देखो कन्वेंशन ऑफ पार्टीज जो होता है वहां पे हम लोग पर्यावरण को बचाने के लिए काम करते हैं, और ये जो पर्यावरण को बचाने के लिए मीटिंग होने वाली है कोप 27, ये नवंबर में होने वाली है, 6 तारीख से लेकर 18 तारीख तक। कहाँ पे होगा? इजिप्ट के अंदर होगा। और इजिप्ट में किस जगह पे होगा? तो शर्म अल शेख नाम की जगह पे इसको ऑर्गेनाइज किया जाएगा। ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। अब ऑब्जेक्टिव क्या है? एमिशन को कम करना है, कंट्रीज को और हेल्प करना है, ठीक है, फंड देना है डेवलपिंग कंट्रीज को ताकि वो पर्यावरण को प्रोटेक्ट करने के लिए आसानी से यहाँ पे काम कर सके। नेक्स्ट न्यूज आती है कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने लॉन्च कर दिया है मिशन लाइफ मूवमेंट को। कहाँ पे लॉन्च किया है? तो स्टैचू ऑफ यूनिटी से लॉन्च किया है। अब स्टैचू ऑफ यूनिटी जो है ना वो रिलेट कर सकते हो आप किसके साथ, किसकी स्टैचू है ये? तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप लोग कमेंट करके बताएं कि स्टैचू ऑफ यूनिटी किसके ऊपर कॉन्सेप्चुअलाइज करके बनाई गई है। अब यहाँ पे मिशन लाइफ के बारे में देखें तो मिशन लाइफ का फुल फॉर्म है लाइफ स्टाइल फॉर एनवायरमेंट, ठीक है, लाइफ स्टाइल फॉर एनवायरमेंट के रूप में ये मिशन जाना जाता है। यहाँ पे गवर्नमेंट ये चाह रही है कि हम लोग ज्यादा से ज्यादा लोग मिलें और क्या करें, प्रदूषण को कम करने के लिए काम करें। इसमें हम एनवायरमेंट फ्रेंडली डेली प्रैक्टिस को हम यूज करेंगे, हम लोग मार्केट को रिस्पॉन्स करेंगे और इंडस्ट्रियल पॉलिसी ऐसी बनाएंगे ताकि क्या हो, पॉल्यूशन कम से कम हो। कब तक चलेगा ये? तो 2022 से लेकर 2027 तक ये चलने वाला है। यहाँ पे एटलीस्ट 80% विलेजेस होंगे और अर्बन लोकल बॉडी होगी जिनको हम एनवायरमेंट फ्रेंडली बना देंगे। कब तक बना देंगे? 2028 तक हम बना देंगे। अब ये जो मूवमेंट है इसका विचार कब आया? तो कोप 26 जो हुआ था, कब हुआ था? नवंबर 2021 में हुआ था। कहां पे हुआ था? ग्लासगो में हुआ था। अभी अभी आपने पढ़ा कोप 27 के बारे में, उसी का प्रीवियस ईयर बता रहा हूं मैं। जब कोप 26 हुआ था ग्लासगो के अंदर नवंबर 2021 में, तो वहां पे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने कहा था कि हमें कुछ ऐसा करना चाहिए जो एनवायरमेंट को सस्टेन करता है। तो हमने अब लॉन्च कर दिया मिशन लाइफ, जिसका फुल फॉर्म याद रखेंगे लाइफस्टाइल फॉर एनवायरमेंट।
कब तक होगा? 2022 से 27 तक होगा। एटलीस्ट 80% इंडिया के विलेज और अर्बन एरियाज को हम क्या कर देंगे? एनवायरमेंट फ्रेंडली बना देंगे। कब तक बना देंगे? 2028 तक बना देंगे। तो ये वो इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो हमने इसके थ्रू क्या कर ली, कवर अप कर ली है। नेक्स्ट न्यूज आती है कि एक special meeting United Nation Security Council की तरफ से काउंटर टेररिज्म कमेटी की जो है वो ऑर्गेनाइज की गई थी। कहां ऑर्गेनाइज की गई थी? मुंबई में और दिल्ली में। मुंबई में ये मीटिंग 28 ऑफ अगस्त को ऑर्गेनाइज की गई थी, जबकि दिल्ली में ये मीटिंग 29 ऑफ अक्टूबर को ऑर्गेनाइज की गई थी। यहाँ पे नाम में ही आपको क्या पता चल रहा है? काउंटर टेररिज्म, मतलब हम टेररिस्ट एक्टिविटी को क्या करेंगे? रोकेंगे, उससे रिलेटेड यहाँ पे काम किया जाएगा। साथ ही साथ इस मीटिंग में इन्होंने क्या किया, मुंबई में जो 26/11 टेरर अटैक हुआ था उसको भी इन्होंने क्रिटिसाइज किया। अब आपको ये याद रखना है कि ये जो स्पेशल मीटिंग हो रही है इसका थीम क्या है, तो countering the use of new and emerging technologies for terror purpose. हमें क्या करना है, न्यू और इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज को रोकना है जो टेररिस्ट को सपोर्ट करती है, ठीक है। तो ये नई टेक्नोलॉजी टेररिस्ट को सपोर्ट ना करे, इसके लिए हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, फंक्शन करेंगे। नेक्स्ट न्यूज आती है दो बीचेस इंडिया में लक्षद्वीप के, एक तो मिनकॉय तुंडी है और दूसरा है कदमत। इन दोनों ही बीचेस को इको लेबल मिल गया है, वो भी इंटरनेशनल लेवल का, ठीक है, जिसको बोला जाता है ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन, ठीक। अब ये जो ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन है इसका मतलब ये दोनों ही बीच बहुत ही अच्छे से मेंटेन किए जा रहे हैं। यहाँ पे आपको कचरा देखने को नहीं मिलेगा, लाइफ बोट्स होंगे, लोगों को बचाने के लिए लोग होंगे, बाकी सारे अरेंजमेंट यहाँ पे अच्छे लेवल के किए जाएंगे। इंडिया का सबसे first blue flag certified beach कौन सा था, ये क्वेश्चन हो सकता है। तो गोल्डन बीच जो है वो पहले नंबर का इंडिया का कौन सा बीच था, ब्लू फ्लैग वाला बीच था। ये कहाँ पे है, तो पुरी के अंदर है, ठीक है, ये कहाँ पे है, पुरी के अंदर है। अब ये जो ब्लू फ्लैग का सर्टिफिकेट है ये कौन देता है, तो ये देता है foundation, foundation for environment, environment education नाम का एक ऑर्गेनाइजेशन है जो देता है। ये ऑर्गेनाइजेशन कहाँ का है, डेनमार्क का है, ठीक है, कहाँ का है ये, डेनमार्क का है। तो याद रखेंगे इंडिया में दो बीचेस हैं। कौन कौन से बीचेस हैं ये? तो ये मिनकॉय तुंडी है और कदमत है, दोनों ही कहाँ पे है? लक्षद्वीप में है। और इसी के साथ अब इंडिया में टोटल कितने ब्लू फ्लैग वाले बीच हो चुके हैं? टोटल 12 बीचेस हो चुके हैं। पहले कितने थे? 10 थे, दो अब ऐड कर दिए, कितने हो गए? 12 बीचेस हो गए हैं। पहला बीच कौन सा था? गोल्डन बीच कहाँ का था? पुरी का था। नेक्स्ट न्यूज आती है, हमने अग्नि पी सीरीज यानी कि अग्नि प्राइम बैलिस्टिक मिसाइल को सक्सेसफुली टेस्ट कर लिया है उड़ीसा से। बेसिकली ये जो मिसाइल है ये एक ऐसी मिसाइल है जो कि न्यूक्लियर केपेबल है, ठीक है। न्यूक्लियर केपेबल होने का मतलब क्या होता है? इसके थ्रू आप न्यूक्लियर अटैक्स कर सकते हो। तो इंडिया के न्यूक्लियर कैपेबिलिटी को बढ़ाने में ये हेल्प करेगा। साथ ही साथ आपको ये याद रखना है कि बनाया किसने है? डीआरडीओ ने बनाया है। अग्नि पी मिसाइल कहाँ पे चेक किया आपने? उड़ीसा में चेक किया। न्यूक्लियर केपेबल बैलिस्टिक मिसाइल है, साथ ही साथ बनाया किसने? डीआरडीओ ने बनाया, ठीक है। ये तीन चीजें आप याद रखेंगे इसके बारे में। अगली न्यूज आती है, टाइगर ट्रायम्फ नाम का एक एक्सरसाइज जो है वो यूनाइटेड स्टेट्स और इंडिया की तरफ से ऑर्गेनाइज किया गया था आंध्र प्रदेश के विशाखापत्तनम में, ठीक है। टाइगर ट्रायम्फ यूएसए और इंडिया की Military ने मिलकर किया। कहां पे किया? विशाखापत्तनम में किया। विशाखापत्तनम कहाँ है? आंध्र प्रदेश में है। ये एक्सरसाइज क्यों किया जा रहा है? ताकि कहीं भी डिजास्टर हो जाए तो उस डिजास्टर को सस्टेन करने के लिए, उसमें लोगों की हेल्प करने के लिए ये लोग मिलकर काम कर सकेंगे। अगली न्यूज आती है, गवर्नमेंट ने जो यूनियन मिनिस्टर है पेट्रोलियम और नेचुरल गैस से रिलेटेड हरदीप सिंह पुरी, ठीक है, जो union minister of petroleum and natural gas है कौन है? हरदीप सिंह पुरी हैं। इन्होंने इनॉग्रेट कर दिया इंडिया का लार्जेस्ट कंप्रेस्ड बायोगैस का प्लांट, कहां पे? लहर गंगा के अंदर, ठीक है, लहर गागा के अंदर, जो कहां पे है? पंजाब के अंदर है। अब बायो कंपोज्ड गैस है, ठीक है, कंप्रेस्ड बायोगैस है, इसका मतलब क्या हुआ? आपने सुना होगा न्यूज में कि जो स्टबल बर्निंग होती है, ठीक है, जो फार्मर्स होते हैं वो पराली जला देते हैं जिससे पॉल्यूशन होता है, तो उसी पराली को ये यूज करेगा और बायोगैस जनरेट करेगा। इससे फार्मर्स को भी इनकम हो जाएगी, पॉल्यूशन भी नहीं होगा और उसी बायोगैस से आप लोग काम भी कर पाओगे। तो यहाँ इसके बेनिफिट होने वाले हैं। अब ये जो है ये बना कौन रहा है? तो वर्बियो एजी नाम की कंपनी इसे बना रही है, जो कि कहां से रिलेटेड है? जर्मनी से रिलेटेड है, ठीक है। वर्बियो एजी नाम की कंपनी काम कर रही है जो कहां की है? जर्मनी से एफडीआई के थ्रू फंक्शन कर रही है।
अगली न्यूज आती है Sakharov prize for the freedom of thoughts 2022। ठीक है, Sakharov prize for freedom of thought 2022 किसे दिया गया? यूक्रेन के लोगों को दिया गया है। यहाँ पे यूक्रेन के लोगों ने रशिया के अगेंस्ट वॉर में जो ब्रेवरी दिखाई है उसकी वजह से इनको ये अवार्ड दिया गया। हालांकि ये अवार्ड 14 दिसंबर को स्ट्रासबर्ग के अंदर एक कॉन्फ्रेंस करके, ठीक है, वहां पे दिया जाएगा, लेकिन अनाउंस कर दिया गया है कि यूक्रेन को ये अवार्ड दिया जाएगा। ये जो अवार्ड है ये कब स्टार्ट हुआ था? तो भैया ये दिसंबर 1988 में स्टार्ट हुआ था। कहां से स्टार्ट हुआ था? तो यूरोपियन पार्लियामेंट से स्टार्ट हुआ था। यूरोपियन पार्लियामेंट से देना स्टार्ट करती है। ये जो प्राइज है, सबसे फर्स्ट प्राइज किसे दिया गया था? तो फर्स्ट प्राइज दिया गया था नेल्सन मंडेला को। आपसे ये क्वेश्चन पूछता हूं कि नेल्सन मंडेला किस कंट्री से बिलोंग करते हैं? ठीक है, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं नेल्सन मंडेला किस कंट्री से बिलोंग करते हैं। अगली न्यूज आती है, बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है। यूके में इलेक्शन हुए थे और इलेक्शन में मैंने आपको बताया था कि वहां की प्राइम मिनिस्टर बनी थी लिज ट्रस। ठीक है, लिज ट्रस कहाँ की प्राइम मिनिस्टर बनी थी? यूके की प्राइम मिनिस्टर बनी थी। लेकिन इनसे वहां की इकोनॉमिक संभल नहीं पाई और लोग इनका विरोध करने लग गए। इस वजह से आफ्टर 45 डेज इन्होंने क्या कर दिया, अपने पद से इस्तीफा दे दिया, रिजाइन कर दिया। ठीक है, ये अगर इनके बारे में देखा जाए तो ये सबसे कम टाइम पीरियड तक, ठीक है, ये सबसे कम टाइम पीरियड तक ब्रिटेन की पीएम रहने वाली है। ठीक है, सबसे कम टाइम तक, एक रिकॉर्ड तो इनका ये है। और ये फोर्थ पर्सन है ब्रिटेन में जिसने अपना टाइम पूरा होने के पहले ही रेजिग्नेशन दे दिया। इनके पहले कौन-कौन रेजिग्नेशन दे चुके हैं? तो डेविड कैमरॉन दे चुके हैं। इनके पहले कौन-कौन दे चुके हैं? थेरेसा मे दे चुकी है। इनके पहले कौन दे चुके हैं? बोरिस जॉनसन इस्तीफा दे चुके हैं। तो ये फोर्थ पर्सन हो चुकी है। और अब आता है सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इनके रेजिग्नेशन देने के बाद यूके का प्राइम मिनिस्टर इंडियन ओरिजिन का पर्सन बना है। इंडियन ओरिजिन का पर्सन बना है। भैया नाम कमेंट करके बताओ क्योंकि अगले सेशन में मैं आपको उनके बारे में पढ़ाने वाला हूं। ठीक है, तो नाम कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ कि अब यूके का नया प्राइम मिनिस्टर कौन बना है।
अगली न्यूज आती है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स का फिफ्थ एडिशन मध्य प्रदेश में ऑर्गेनाइज किया जाएगा। ठीक है, मध्य प्रदेश में ऑर्गेनाइज किया जाएगा। कब से किया जाएगा? तो भाई जनवरी 31 से लेकर फरवरी 11 तक के बीच में 2023 में इसे ऑर्गेनाइज किया जाएगा। भाई ईयर 2003 है लेकिन नाम 2022 ही रहने वाला है, ये याद रख लेंगे। साथ ही साथ आप ये भी याद रखेंगे कि यहाँ पे 27 स्पोर्ट्स डिसिप्लिन्स में इवेंट होने वाला है। ठीक है, 27 स्पोर्ट डिसिप्लिन और फर्स्ट टाइम वाटर स्पोर्ट्स इसमें इंक्लूड किए गए हैं। ठीक है, फर्स्ट टाइम वाटर स्पोर्ट्स इसमें इंक्लूड किए गए हैं। Fifth Khelo India youth games कहाँ होने वाला है? तो मध्य प्रदेश में होने वाला है। कब होने वाला है? जनवरी एंड फरवरी 2023 में ऑर्गेनाइज किया जाने वाला है। नेक्स्ट न्यूज आती है, एमपी के वाइल्ड लाइफ बोर्ड ने अप्रूव कर दिया है एक नया टाइगर रिजर्व। इस टाइगर रिजर्व का नाम होगा दुर्गावती टाइगर रिजर्व। क्या नाम होगा? दुर्गावती टाइगर रिजर्व होगा। हमने पहले पढ़ा था कि केन रिवर और बेतवा रिवर को लिंक किया जा रहा है। ठीक है, केन रिवर और बेतवा रिवर को लिंक किया जा रहा है और उनके लिंक किए जाने की वजह से क्या हो जाएगा, बीच में पन्ना टाइगर रिजर्व है जहां पे पानी भर जाएगा, तो वहां से टाइगर को शिफ्ट करना पड़ेगा। कहां शिफ्ट करेंगे? तो दुर्गावती का जो टाइगर रिजर्व नया बनाया जा रहा है उसमें इन टाइगर्स को शिफ्ट कर दिया जाएगा। तो अगर कोई क्वेश्चन केन बेतवा से रिलेटेड पूछता है तो भी दुर्गावती आपके लिए इंपॉर्टेंट है, अगर पन्ना टाइगर रिजर्व से इंपॉर्टेंट पूछता है तो भी दुर्गावती आपसे क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे श्रीलंका के शेहान करुणतिलका, ठीक है, शेहान करुणतिलका जो है उनको 2022 का बुकर प्राइज दे दिया गया। बुकर प्राइज अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट होता है और कई एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। इन्होंने एक नॉवेल लिखी थी जिसका नाम था seven moons of Maali Almeida. Seven moons of Maali Almeida की वजह से इनको ये प्राइज दिया गया है। ये भी आप याद रखेंगे कि ये श्रीलंका के सेकंड पर्सन है जिसको कि बुकर प्राइज मिला है। इनके पहले श्रीलंका से माइकल ओंदत जी, ठीक है, ओंदत जी को ये प्राइज दिया गया था 1992 में, किसके लिए? द इंग्लिश पेशेंट के लिए। ठीक है, द इंग्लिश पेशेंट के लिए 1992 में माइकल ओंदत जी को भी ये प्राइज दिया जा चुका है। तो बुकर प्राइज 2022 का सेहान करुण तिलका को दिया गया, अपनी novel seven moons of Maali के लिए दिया गया। ये इंपॉर्टेंटली याद रखेंगे आप लोग।
नेक्स्ट न्यूज आती है डॉक्टर दिलीप महालनोबिस, जो कि जाने जाते थे ओआरएस सॉल्यूशंस बनाने के लिए, उनकी रिसेंटली डेथ हो गई है। डॉक्टर दिलीप महालनोबिस जो है, इन्होंने ओआरएस बनाया था और ओआरएस आप सभी जानते हैं डिसेंट्री में, डिहाइड्रेशन में, आपको चाहे कॉलेरा हो जाए, डायरिया हो जाए, ऐसी डिजीज में ट्रीटमेंट में यूज किया जाता है। तो उनको बनाने वाले दिलीप महालनोबिस का रिसेंटली डेथ हो गया, ठीक है। ये वेस्ट बंगाल से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट न्यूज आई कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने लॉन्च किया one nation one fertiliser scheme. ये जो one nation one fertiliser scheme है, इसको प्रधानमंत्री भारतीय जन उर्वरक परियोजना भी कहा जाएगा। इसके थ्रू जितने भी फर्टिलाइजर्स हैं, चाहे वो डीएपी हो, एनपीके हो, उन सभी को एक ही नाम से बेचा जाएगा और नाम क्या होगा, भारत। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं, भारत एमओपी, भारत डीएपी, भारत एनपीके, सबका क्या नाम कर दिया गया है, भारत कर दिया गया है। सबकी प्राइस गवर्नमेंट ने फिक्स कर दी है और मेजॉरिटी ऑफ द पार्ट में इसी की ब्रांडिंग की जाएगी ताकि फार्मर्स अलग-अलग कंपनी के नाम से कंफ्यूज ना हो और उनसे ज्यादा पैसे ना ठगे जा सकें, ठीक है। तो उनको प्रोटेक्ट करने के लिए ये स्कीम चलाई गई है। नेक्स्ट आता है multi dimensional poverty index MPI release किया किसने, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम ने, साथ ही साथ Oxford poverty and human development institution ने। इसके बारे में दो चीजें पूछी जाती है, पहला तो भाई इसको इशू किसने किया और दूसरा यहाँ पे इंडिया के बारे में क्या आता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे तो पॉवर्टी इंडेक्स है, इसका मतलब गरीबी को एसेस करने का काम करेगा। ये यहाँ पे एसेस कर रहा है और ये बता रहा है कि भाई हमारी जो पॉवर्टी है ना वो पहले के कंपैरिजन में थोड़ी सी कम हो गई है, ठीक है। पॉवर्टी लेवल पहले के कंपैरिजन में कम हो चुका है और कितना हो चुका है, 0.069 हो चुका है 2019 से 21 के टाइम पीरियड में, जबकि 0.122 था, कब था, 2015 से 16 के टाइम पीरियड में था। फिर भी इंडिया में सबसे ज्यादा मल्टी डायमेंशनल पुअर पर्सन रहते हैं। सेकंड नंबर पे इंडिया के बाद कौन आता है, नाइजीरिया आता है। तो फर्स्ट नंबर पे गरीबी लोगों के पॉपुलेशन में इंडिया आता है, सेकंड नंबर पे क्या आता है, नाइजीरिया आता है। इसे आप लोग याद कर लीजिएगा। अगली न्यूज आती है कि twelfth edition of biannual DefExpo defence related exploration October 18 से 22 गुजरात में ऑर्गेनाइज किया गया था। थीम क्या था, पाथ टू प्राइड। अगर आप लोग डिफेंस रिलेटेड एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये इंपॉर्टेंट है।
नेक्स्ट देखिए, thirtieth international day for the eradication of poverty seventeen October को मनाया गया ताकि लोगों को अवेयर किया जा सके पॉवर्टी के हार्म्स के बारे में। इस साल की थीम क्या रखी गई? Dignity for all in practice. ठीक है, dignity for all in practice इस बार इसकी थीम रखी गई है। अगली न्यूज आती है, इंडिया ने 90th general assembly of international police को ऑर्गेनाइज किया अक्टूबर 18 से लेकर अक्टूबर 21 के बीच में। कहां पे ऑर्गेनाइज किया गया? तो न्यू दिल्ली के अंदर इसे ऑर्गेनाइज किया गया। अब इंटरनेशनल पुलिस क्या है? तो इंटरनेशनल पुलिस एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जो 195 मेंबर्स रखता है और ये लोग वर्ल्ड वाइड मिलके क्या काम करते हैं? वर्ल्ड वाइड मिलके ये काम करते हैं कि जितने भी एक्टिविटीज हैं, इलीगल एक्टिविटीज हैं, उनको रोकने का काम किया जा सके, जो क्राइम्स है उनको रोकने का काम किया जा सके। तो इसका वर्ल्ड वाइड जो जनरल असेंबली की मीटिंग थी वो इस साल न्यू दिल्ली के अंदर ऑर्गेनाइज की गई थी। तो अगर इससे वेन्यू पूछ लिया जाए तो आपका आंसर क्या होगा? न्यू दिल्ली हो जाएगा। नेक्स्ट और भी इंपॉर्टेंट न्यूज आती है, हैदराबाद को recently world green city award 2022 मिला है। वर्ल्ड का ग्रीन सिटी अवार्ड 2022, ये जो अवार्ड है ये क्यों मिला है? तो भैया इनका जो एक आउटर रिंग रोड प्रोजेक्ट था, ये जो आप यहाँ पे इमेज देख पा रहे हैं, जिससे ज्यादा से ज्यादा जो व्हीकल्स है उनको बाहर से ही निकाला जा सके, ग्रीनरी डेवलप की जा सके, उस वजह से इनको ये अवार्ड यहाँ पे दिया गया है। ठीक है, कौन सा award? World green city award. कहाँ पे दिया गया? International association of horticulture products की तरफ से दिया गया। और इंडिया ने पेरिस, मेक्सिको जैसे सिटीज को पीछे छोड़कर ये अवार्ड जीता है। इस जो रिंग रोड है इसका ऑफिशियल नेम क्या है और इसको क्या कहा जाता है? तो देखो इसको कहा जाता है green necklace, green necklace of Telangana. ठीक है, तेलंगाना का ग्रीन नेकलेस कहते हैं। इसका ओरिजिनल नाम क्या है? तो Jawaharlal Nehru outer ring road. ठीक है, इसका ऑफिशियल नेम क्या है? Jawaharlal Nehru outer ring road. कहते क्या है इसको? तो इसको ग्रीन नेकलेस ऑफ तेलंगाना कहते हैं। ये आप लोग यहाँ पे याद रखेंगे। कौन सा अवार्ड मिला है? तो वर्ल्ड ग्रीन सिटी का अवार्ड मिला है। अगली न्यूज आती है वर्ल्ड फूड डे अक्टूबर 16, ताकि लोगों को हेल्दी डाइट के बारे में बताया जा सके। थीम क्या रखा गया? थीम रखा गया लीव नो वन बिहाइंड, कोई भी पीछे नहीं छूटना चाहिए, सभी को अवेयर करो। क्यों मनाया जाता है ये इस दिन? क्योंकि इस दिन एफ FAO, Food and Agriculture Organisation 1949 में स्टैब्लिश किया गया था, ठीक है। Food and agricultural organisation establish किया गया था 1945 में, तो उसी को प्रमोट करने के लिए यहाँ पे 16 अक्टूबर को वर्ल्ड फूड डे मनाया जाता है। अगली न्यूज, प्राइम मिनिस्टर किसान सम्मान सम्मेलन 2022 इनॉग्रेट किया गया by PM Modi on October 17 in Indian Agricultural Research Institute New Delhi के अंदर। यहाँ पे किसानों को सम्मानित किया जा रहा था, उनसे रिलेटेड ये एक इवेंट ऑर्गेनाइज किया गया था। एग्रीकल्चर रिलेटेड स्टार्टअप यहाँ पे उनके लिए काम कर रहे हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज आती है ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2022 रिलीज किया कंसर्न्ड वर्ल्ड वाइफ और वेल्ट हंगर हिल्फे नाम के दो ऑर्गेनाइजेशन ने। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो इसका अल्टीमेट एम क्या है, जीरो हंगर बाय 2030, ठीक है, जीरो हंगर अचीव करना है। यहाँ पे अगर देखा जाए 121 कंट्रीज की लिस्ट इशू की गई, इंडिया ना यहाँ पे आया, ठीक है, फेल फ्रॉम 101 टू 107, तो 2022 में रैंकिंग 107 हो गई, 2021 में क्या थी, 101 थी। तो कौन इशू करता है वो याद रखेंगे और इंडिया की रैंकिंग क्या है ये याद रखेंगे। सो स्टूडेंट, ये था हमारा आज का सेशन। आई होप आप सभी को इजीली समझ में आया हो। अगर आप हमारे साथ जुड़कर RIMC, RMS, All India Sainik School, Jawahar Navodaya Vidyalaya जैसे एंट्रेंस एग्जाम्स की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो दिए गए नंबर 7737653468 पर WhatsApp करके भी डिटेल्स ले सकते हैं। फ्री सेशंस के लिए, डेमो सेशंस के लिए आप हमारे एप्लीकेशन को भी प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद।